आज आपका भाई आपको ऐसी चीज दिखाने वाला है जो आपने न कभी देखी होगी और न सुनी होगी तो वीडियो के एंड तक बने रहे हैं नूर उससवा लाइट आप डॉन ये जो महला आप देख रहे हैं ये है भोपाल के नवाब का और ये खड़ी उनकी जीब ये मशूर इंडिया के एक्टर सैफ अली खान के परदादा यानि भोपाल के नवाब हामिद उल्ला खान ने 1920 में अपनी बड़ी बेटी आबिदा सुल्तान के लिए बनवाया था और ये रहा सुल्तान शाह जहां बेगम का तांगा जिस पे वो घूमा करती थी और देखे किस कदर खुबसूरत आर्किटेक्चर है मैं आपको बता दूँ भोपाल के नवाब हामिद उल्ला खान इंडियन एक्टर सैफ अली खान के परदादा थे तो यह आप देख सकते हैं कितने खुबसूरत इनोंने पिलर्स बना रखे हैं और लेफ्ट साइड में टाइल्स व्गेर और पत्थर अच्छे लगें यह सामने आपको गेट सकता है और यह सामने भाला लगा हुआ है और यहां पे अरोपलेन आपको सामने दिख सकता है आपको साम नोग मंगर नदर मैं पनाρείक्य की जाएगी मैं आपको बता दूँ इसमें टोटल 57 कम रहे हैं और ये भोपाल की एक उंची पहाड़ी पे बना है जो बड़े तलाब से जानी जाती है और ये रहा यहां का बफेट एरिया जहां पे खाना खुद निकालने की सुवीदा उपलप्थ है तो मैं आपको बता दूँ जैसे यहां पर ब्रेक्पपफास्ट करेंगे काफी तरह-तरह कि यहां पर चीजें है साundh Eng interesting है इंडियन फूड है एस एक्ज हैं काफी सारी चीजे यहां पर आपको ब्रेक्पफास्ट में मिलेंगी तो चलिए अब आपको मिले गया चलता हूँ breakfast की और garden area में देखे कितना amazing है और अब हम करते हैं यहाँ पे बैठके breakfast तो guys मिलते हैं आप लोगों से next vlog में जब तक के लिए thank you so much guys